अभी हमाने पर्टे लोटवानों के लिए दो लाईने कहना जाओंगा परपंचाज के खिलाव जाकर चंता को उताकर दे रहे हैं डर कर गुपकार गैंक एक जुठ हुई है और उसमें कॉंग्रेस भी हिस्सा बनी कॉंग्रेस उन लोगों का साथ दे रही है कोई जो चीन से सहीयोग मांगता है कोई पाकिस्तान की भाषा बोलता है तो कोई तरंगे का अपमान करती है कॉंग्रेस की क्या मजबूरी है इनका साथ देने की क्या कॉंग्रेस की बार-बार हार मजबूर कर रही है कॉंग्रेस को इस तरफ आने के लिए या कॉंग्रेस के पास लीडर्शिप खत्म हो चुकी है या कॉंग्रेस के पास नीचे कारे करता नहीं बचा आखिरकार क्या करना चाहते हैं जिन लोगों ने दो तिन परिवारों ने जम्मू कश्मीर को लूट लूट कर खोकला किया वो अपनी सत्ता को जाते देख रहे हैं वो देख रहे हैं कि अफ़िकास पंचायत बीडीसी और डीडीसी कराएंगे तो इसमें उनको लगता है कि उनकी जो मलाई खाने का काम था वो बंद हो जाएगा इसलिए वो पहले से दूर रहना चाहते थे फिर लगा कि हार दिख रही है तो अब गैंक बनाकर इकटे हुए हैं इनकी विचार धारा इनी मिलती इनके नेताओं के विचार नहीं मिलते इनके प्रयास ननेता है न नियत है और यह मजबूरी के साथ इकठे आए हैं